ग्रीन हाउस गैस और पॉल्यूशन से बचने के लिए दुनिया भर में पॉलिसी बनती है, लेकिन क्या हर पॉलिसी काम की होती है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से रिसर्चर्स ने 1500 क्लाइमेट पॉलिसी को परखा, जिसके नतीजे काफी चौंकाने वाले रहे। अलग अलग देशों में बनने वाले क्लाइमेट पॉलिसी कितनी कारगर साबित होती हैं, ये एक चिंता का विषय है। दरअसल दुनिया भर के देशों के लिए ये कहना बहुत आसान है कि वो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करेंगे, लेकिन ऐसा कर पाना सच्चाई से कोसों दूर है। क्लाइमेट को लेकर सरकार जो पॉलिसी बनाती है, जरूरी नहीं है कि वो सभी असरदार हो। रिसर्चर्स तो यही दावा करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसा शब्द है जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में है। AI ने 1500 क्लाइमेट पॉलिसी को परखा और पता लगाने की ये कोशिश की कि जो पॉलिसी पॉल्यूशन कम करने के लिए बनाई जाती है, क्या वो सच में उम्मीदों पर खरा उतरती है। नई स्टडी के अनुसार पिछले दो दशकों में दुनिया भर में लागू की गई सैकड़ों क्लाइमेट पॉलिसी में से केवल कुछ ही पॉलिसीज ने उत्सर्जन को बेहतर तरीके से कम किया है। लेकिन एनालिसिस ने यह भी पता लगाया है कि अलग अलग इंडस्ट्री और इकोनॉमिक हालात में उत्सर्जन को कम करने के लिए कौन से नजरिए सबसे अच्छे हैं, जो भविष्य में सुधार के लिए एक रोड मैप बना सकते हैं। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए देशों की कोशिश पेरिस एग्रीमेंट के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए नाकाफी हो सकती है। लक्ष्य हासिल करने के साथ 2030 तक कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में 23 अरब मीट्रिक टन का फर्क लाने का भी इरादा रखा गया है। टारगेट हासिल करना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि देश कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए ठोस वादे नहीं कर रहा है और जो पॉलिसी लागू की जाती हैं वो अक्सर प्लान के मुताबिक काम नहीं करती हैं। अब तक इस बात पर बहुत कम सहमति बनी है कि कौन सी क्लाइमेट पॉलिसी बड़े पैमाने पर उत्सर्जन को सबसे प्रभावी ढंग से कम कर सकती हैं। क्लाइमेट पॉलिसी की इफेक्टिवनेस पर पिछले रिसर्च ने सैकड़ों पॉलिसी दरकिनार कर केवल कुछ ही जानी मानी पॉलिसीज पर ध्यान दिया है। नई स्टडी में रिसर्चर्स ने हाल ही में Organisation for Economic Cooperation and Development ने जो शानदार क्लाइमेट पॉलिसी डेटाबेस बनाया है, उसका फायदा उठाया। उन्होंने दुनिया भर के इकतालीस देशों में उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2022 के बीच लागू की गई कम से कम 1500 क्लाइमेट पॉलिसी के इफेक्ट का एनालिसिस किया, जिसकी ग्लोबल एमिशन में 80 फीसदी से ज्यादा हिस्सेदारी बताई जा रही है। डेटाबेस में 48 अलग-अलग क्लाइमेट पॉलिसी टाइप शामिल हैं। इसमें एनर्जी रिलेटेड बिल्डिंग कोड और अन्य नियमों से लेकर क्लाइमेट फ्रेंडली प्रोडक्ट्स की खरीद के लिए सब्सिडी से लेकर कार्बन टैक्स तक को शामिल किया गया है। इसमें नई पॉलिसी की शुरुआत के साथ साथ मौजूदा पॉलिसी को सख्त बनाने और लगभग उसी समय लागू की गई पॉलिसी के इफेक्ट भी शामिल किए गए हैं। बहुत सी अलग अलग पॉलिसी और कॉम्बिनेशन की वजह से रिसर्चर्स ने अपने एनालिसिस के लिए मशीन लर्निंग अप्रोच यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लिया। इसमें दखल देने की वजह से प्रभाव का अनुमान लगाने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली स्टेटिक्स टेक्नोलॉजी का एक वर्जन भी इस्तेमाल किया गया। रिसर्चर्स ने बताया कि 1500 पॉलिसीज में से केवल तिरसठ ने वास्तव में कार्बन उत्सर्जन में प्रभावी कमी दर्ज की है। ज्यादातर कामयाबी दो या ज्यादा पॉलिसी को एक साथ लाकर हासिल की गई है। एनालिसिस से यह भी पता चलता है कि पॉलिसी को एक साथ मिलाना अक्सर सिंगल तरीके की तुलना में ज्यादा असरदार होता है।